नमस्कार, प्रिय दर्सकों मैं मोशलोजा रवी गुप्ता और स्वागत करता हूँ मेरी योटूब चैनल में प्रिय दर्सकों, आज मैं जो आपको जानकारी परदान करूँगा आज मैं आपको बताऊंगा, कि आपकी जनब पत्रिका में अगर कोई भी गरहा किसी रासी पे स्थीत है, तो वह कितनी डिग्री में है क्योंकि डिग्री के नुषार जो है, जोति सास्त्र में गरहों की अवस्थाओं को बाटा गया है यानि जो ग्रह जितने डिगरी में होता है उस अवस्था को देख करके आप यह जान सकते हैं कि उसका प्रभाव मनुस्य के उपर उस ग्रह का कितना पढ़ रहा है ऐसे तो जोती सास्तर में स्रिप ग्रहों के अंसियाने डिगरी के अलावा भी बहुत सारे योग होते हैं उचस्त, निचस्त, मित्रत, दृष्टी संबत, बहुत सारे चीज़ जो होते हैं देखे जाते हैं लेकिन जो ग्रह जितने डिगरी में होते हैं उसका जो प्रभाव मनुस्य के पर उतना ही पड़ता है क्योंकि हर ग्रह के डिगरी 0 से लेकर के 30 डिगरी के मद्धे में ही होता है मतलब कोई भी ग्रह जब किसी रासी में बैठेगा तो जीरो से लेकर के 30 डिग्री के मद्दे में ही बैठेगा और इस जीरो से 30 डिग्री को भी जो है पांच भागों में बाट दिया गया है तो आज मैं आपको यह बताऊँगा कि अगर आपकी पत्रिका में कोई ग्रह किसी विरासी में बैठा हुआ है और वह कैसे आप जान पाईएगा कि इतनी डिग्री में बैठा हुआ है तो इसका प्रभाव क्या रहेगा क्योंकि ग्रह के अवस्था ही उसकी मजबूती को दिखाने वाला होता है तो मैं आपको बहुती असान फॉर्मूला समझाओंगा आप इस फॉर्मूला को समझ जाएगा तो निश्चित तोर पे अगर आप जोतिस के छेतर में उसमें भी आपको सहायक हो जाएगा और अपनी स्वयम की पत्रिका भी आप देखना चाहते हैं तो भी आपको इसमें बहुत ही जादा सहायक सिद्ध होगा क्योंकि ग्रह की आवस्थाएं बहुत कुछ निर्भर करता है किसी विवेक्ति के जनम पत्रिका में प्रिय दर्सों को देखिए ग्रह की जो अवस्थाएं होती है इसको जनरली पाँच भागों में बाटा गया है जिसमें पहला ये होता है बाल अवस्था, कुमार अवस्था, योग अवस्था, बिरिद अवस्था और मृत अवस्था अब देखिए कोई भी ग्रह जब रहेगा तो निश्चित तोर पे वो मेश रासी से ले करके मीन रासी कहीं मद्द में किसी नो तो किसी रासी पे बैठेगा तो प्रतिक रासीों का होता है अपना अपना अंग ये जनकारी मैंने पिछली वीडियो में दी है अब जैसे कि देखिए मेश रासी एक नंबर आपके पत्रिका में जरम कुंडली में कहीं एक नंबर होता है तो हमेश रासी होता है तो मेश रासी का नंबर एक होता है बिरिश पुषिक राशी का आठ धनु राशी का नौ और मकर राशी का दस और कुम राशी का जो होता है 11 होता है अमीन राशी का जो होता है 12 होता है आप यहां पे जोती सास्त्र को किस तरीके से अंसु के अधार पे समझा रहा हूं आप पहले समझेगा यहां पे देखिए क्या है एक, तीन, पाँच, साथ, नौ, ग्यारा ये जो है विशमराशी हो गये और इधर देखिए दो, चार, छे, आट, दस, बारा ये जो है समराशी हो गया अब मैं आपको फॉर्मूला समझाता हूँ कि अगर आपकी पत्रिका में कोई भी ग्रह अगर विशमराशी में जैसे एक नंबर विशमराशी होता है यानि मिशराशी के स्वामी हुए अगर कोई भी ग्रह विशमराशी में यानि एक नंबर पे तीन नंबर पे पाच नंबर पे साथ नंबर पे नौन नंबर पे ग्यारा नंबर पे कोई भी ग्रह अगर विशमराशी पे आप समझेगा मैं बहुत बाल अवस्था आप इद्दम समझेगा बहुत अशान फोर्मूला आपको बता रहा हूँ बहुत सहायक होगा आगे चल करके क्योंकि आगे चल करके मैं जो 30 के चेतर में बहुत अच्छी चेज़नकारी आपको परदानी करने माला हूँ तो बिशम राशी में यानि बिशम रा बहुत कमजोर होते हैं कुमार अवस्थामेग्रा थोड़े मजबूत होते हैं यूव अवस्थामेग्रा बहुत पावरफूल होते हैं हम लोग कैसा यूवा है कितना पावरफूल रहता है हम लोग कोई भी काम को स्पीड में कर सकते हैं और बिश अवस्थामेग्रा और मैंने आपको बता दिया कि कोई भी ग्रह का प्रभाव जो होता है यह बाल कुमार यूवा व्रिद और मृत अवस्था के अधार पर ही होता है मतलब ग्रह जीतना ज़्यादा अच्छे पोजिशन पे रहेगा जैसे कि माने जी यूवा कुमार के वस्था में रहेगा तो सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ यह जो है समराशी के सरेणी में है बिल्कुल आप देखिए दो चार छे आठ दस बारा यह जो है समराशी के अंतर गता गिया अब मैं आपको बताता हूँ, समराशी में कोई भी ग्रह, अगर 0 से 6 डिगरी के अंत में है, समराशी में याद रखिएगा, विशमराशी में नहीं समराशी में, 0 से 6 डिगरी के अंत में है, तो वह मेरी दवस्था में रहेगा, इसके अलाबा, विशमराशी में कोई भी ग्र माप करेंगे समराशी में कोई विग्रा 6 डिग्री से 12 डिग्री के मद्धे में रहेगा तो वह बृध अवस्था में रहेगा समराशी में कोई विग्रा 12 से 18 डिग्री के मद्धे में रहेगा तो वह यू अवस्था में रहेगा मैंने आपको बताया है कि आपके कुंडली में बाल अवस्था से ले करके मिरित अवस्था तक में ग्रहों का क्या फल होता है यह बहुत ही समानने बात है कोई अविशक्ता नहीं है कि में इसके बारे में आपको बहुत जादा समझाओ बाल अवस्था, बिरिद अवस्था, कुमार अवस्था के बारे में ये एक समानने बात हैं जो आप समझ सकते हैं तो प्रिय दर्सुको आज मैंने आपको जानकारी दिया कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपके कुडली में ग्रह कितने डिगरी में है, किस रासी पे है और किस अवस्था में है यह जनकारी आपको जीवन भर काम आएगी और आप इस हिसाब से अपने ग्रोहों की परिष्थितियों को देख करके आप उसके प्रभाव का आंकलान बहुती प्रफिक्ट तरीके से करा सकते हैं अगली वीडियों और महत्पुन और ग्यान बरतक जनकारी को लेकरके आपके समक्चे प्रस्तूत हो जाओंगा तब तक लिए नमस्कार अच्छे से रहिए धन्यवाद